हेलो फ्रेंड्स, मैं रेनू अपनी यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, लग रहा है ना टेस्टी नाश्ता बहुत ही झटपट बन करके रेडी हो जाता है। तो चलिए इस नाश्ते को हम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पे सूजी लिया है। सूजी को हम, सूजी आप कोई सी भी ले सकते हैं, मोटी वाली, पतली वाली, जो आपके पास उपलब्ध हो वो आप सूजी यूज कर सकते हैं। तो देखिए सूजी को हम ऐड कर लेंगे बाउल में। एक बाउल हमने ले लिया, इसमें सूजी ऐड कर लिया। और अब इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे चावल का आटा। एक कप का चौथाई हिस्सा देखिए हमने लिया है चावल का आटा। चावल का आटा ऐड कर देंगे हम इसमें। आप चाहें तो इसमें मतलब कि अगर आप चावल का आटा आपके पास नहीं है तो आप इसमें पोहा थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं क्रश करके। और अब इसके बाद यहाँ पे देखिए हमने ये छाछ ली है। इसमें ये नाश्ता हम बगैर दही के बनाएंगे फ्रेंड्स, छाछ से। देखिए तो ये छाछ ली है हमने और छाछ को ऐड कर देंगे। कहीं कहीं छाछ को मट्ठा भी बोला जाता है, आपके यहाँ क्या बोला जाता है बताइएगा कमेंट में। तो देखिए छाछ को हम थोड़ा थोड़ा करके इस नाश्ते में ऐड करेंगे और अब इसके बाद थोड़ा थोड़ा ऐड करके मिक्स करेंगे, एक साथ में नहीं ऐड करेंगे फ्रेंड्स, जिससे कि ये ज़्यादा गीला ना हो और परफेक्ट तरीके से इसका बेटर बन करके रेडी हो। ना इसको बहुत ज़्यादा गीला रखना है और ना बहुत ज़्यादा पतला मत, मतलब कि सूखा रखना है। और अब इसके बाद इसी तरीके से देखिए हम अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अगर और ज़रूरत लगी तो फिर उसके बाद और भी ऐड कर देंगे। तो देखिए थोड़ा और हमने ऐड किया है छाछ को और ऐड कर देने के बाद अब इसको अच्छे से हम मिला देंगे। इसी तरीके से अच्छे से मिक्स करना है हमें। देखिए परफेक्ट डो इसका बेटर लगने लगाना अच्छे से। और ऐड कर देने के बाद इसको हम थोड़ी देर खूब अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप मिक्स करने के लिए चम्मच से ही मिक्स करिए जिससे कि परफेक्ट तरीके से मिक्स हो। तो हमने यहाँ कांटा वाला चम्मच लिया था मिक्स करने के लिए, इससे बहुत ही अच्छे से मिक्स करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और अब इस पर ढक्कन लगा करके इसको हम साइड में रख देंगे। और देखिए इसमें जो vegetables हमें ऐड करने हैं वो vegetables हमने लिए हैं। vegetables में देखिए हमने यहाँ पे एक गाजर, एक टमाटर, एक शिमला मिर्च ली है। सब सारी vegetables को हमने धुल के फ्रेश कर लिया है और दो हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च ये हमारी कम तीखी वाली हरी मिर्च है, ज़्यादा तीखी नहीं है। और अब इन सब चीज़ों को हमें बारीक टुकड़ों में काट लेना है। आप चाहें तो काट लें या तो कद्दूकस कर लें या तो मतलब कि बारीक चॉप कर लें, जैसे भी आपको करना है। और फिर उसके बाद देखिए देख लेते हैं हम सूजी को। देखिए कितने परफेक्ट तरीके से सूजी हमारी ये फूल चुकी है और इसने छाछ ऑब्जॉर्व कर लिया है खूब अच्छे से। और अब इसमें हमें इसको मतलब कि इसमें हमें कुछ मसाले ऐड करने हैं। तो मसालों में हमें क्या-क्या ऐड करना है चलिए हम आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमने ये जो हरी मिर्च ली थी ना उसको हमने काट करके रखा था, हरी मिर्च हमने ऐड कर दिया। और हरी मिर्च ऐड कर देने के बाद इसमें हमें vegetables ऐड करना है। तो देखिए हमने एक टमाटर, एक प्याज, एक शिमला मिर्च और एक गाजर को गाजर को हमने चॉप कर लिया था, कद्दूकस कर लिया था और सारी सब्जियों को हमने बारीक चॉप कर लिया था। और अब इसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स ऐड कर देंगे इसमें।
सूजी वाले बैटर जो हमने बना करके रखा था ना, उसी में हम इसको, हमें इसको ऐड कर देना है और ऐड कर देने के बाद अब इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो हमारा बाउल थोड़ा छोटा है फ्रेंड्स तो इसलिए हम धीरे धीरे करके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि सब्ज़ियाँ गिरे भी ना और ये परफेक्ट तरीके से मिक्स हो जाए। तो देखिए इसी तरीके से आप मिक्स करके रेडी कर लें। तो देखिए हमने सारी vegetables को खूब अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब इसमें हम ऐड कर देंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा, कितना नाश्ता बना रहे हैं, कम ज़्यादा उस हिसाब से। और अब इसके बाद यहाँ पे देखिए हमने हरा धनिया बारीक कटा हुआ ऐड कर दिया और हरा धनिया ऐड कर देने के बाद अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसको अभी हमने कुछ भी मतलब कि पानी नहीं ऐड किया है, क्योंकि अभी हमें जब नमक डालेंगे ना इसमें फ्रेंड्स तो इसमें पानी वैसे भी हो जाता है। <clears throat> नमक डालने के बाद सब्जियों में से और भी पानी ऑब्जॉर्ब होने लगता है। तो और इसके देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर दिया धनिया और धनिया को डालने के बाद और फिर इसके बाद अच्छे से हमें मिक्स करके इसको हम रख देंगे एक साइड में। और अब इसमें हमें कुछ मसाले ऐड करने हैं फ्रेंड्स। अभी तो हमने इसमें vegetables ऐड किए थे और अब इसके बाद इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में हमें क्या क्या ऐड करना है, सबसे पहले देखिए यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच मीठा सोडा। मीठा सोडा आप इसकी जगह पे चाहें तो इनो ऐड कर सकते हैं फ्रेंड्स, मगर हमने देखिए यहाँ पे मीठा सोडा ऐड किया है और उसके बाद हमने एक चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड कर दिया। और जो मीठा सोडा ऐड किया ना फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा सा हम छाछ ही डाल देंगे और आप चाहें तो पानी डाल सकते हैं। हम इसमें छाछ ही डालेंगे, पानी नहीं डालेंगे। और अब अच्छे से इसको डालने के बाद खूब बढ़िया से मिक्स कर देंगे। इसमें हमें ज़्यादा कुछ मसाले ऐड नहीं करने हैं फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से अच्छे से डालने के बाद और खूब अच्छे से इसको ऊपर नीचे करते हुए प्रॉपर तरीके से मिक्स कर देंगे इसका और डो परफेक्ट तरीके से इसे बन करके रेडी हो जाए। क्योंकि यहाँ पे हमने मीठा सोडा डाला है, चाहे इनो डालिए चाहे मीठा डालिए, मीठा सोडा डालिए, जो भी आपके पास है उसको डाल सकते हैं आप। और इससे भी परफेक्ट तरीके से आपका ये नाश्ता बन कर के रेडी हो जाएगा। और अब इसके बाद इसमें हमें ऐड कर देना है थोड़ा सा ये चाट मसाला। चाट मसाला अगर आपके पास है तो ऐड करिए और ना आप स्किप कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। आप इसकी जगह पे थोड़ा सा मैगी मसाला भी डाल सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑन करके हमने पैन रख दिया है गर्म होने के लिए। और अब पैन में हम ऐड कर देंगे ऑयल। तो थोड़ा सा देखिए यहाँ पे हमने रिफाइंड ऑयल डाला एक चम्मच जितना, और अब इसको पैन को थोड़ा सा हिला करके अच्छे से मिक्स कर दिया। आप चाहें तो चम्मच से भी अच्छे से फैला सकते हैं, मगर हमने इसको हिला करके उठा करके फैला दिया अच्छे से। तेल इसमें देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब इसके बाद इस देखिए हमने थोड़ा सा राई ऐड कर दिया। और राई ऐड कर देने के बाद आप चाहें तो यहाँ पे सफ़ेद तिल भी ऐड कर सकते हैं, मगर हमने सफ़ेद तिल नहीं ऐड किया है फ्रेंड्स। सफ़ेद तिल से ऊपर से तड़का लगा सकते हैं। और देखिए यहाँ पे हमने करी पत्ता ऐड कर दिया और सारी चीज़ों को, दोनों चीज़ों को ऐड कर देने के बाद अच्छे से मिक्स करके चला देंगे थोड़ा सा। और फिर इसके बाद इस नाश्ते को, इस बैटर को ऐड करेंगे जो बैटर हमने बना करके रखा था सूजी वाला। और ऐड कर देने के बाद इसको हमें सेट करना है, अच्छे से फैलाना है। तो देखिए चम्मच की मदद से ही हम इसको अच्छे से सेट कर देंगे। गैस की फ्लेम को आप चाहें तो यहाँ पे बंद कर दें या तो कम करके अच्छे से फैला करके सेट कर देंगे।
और फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन दबा लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने सेट कर दिया खूब अच्छे तरीके से। ढक्कन लगा करके इसको हम पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट तक इसको हम गैस की फ्लेम को कम करके पकाएँगे। चलिए चेक कर लेते हैं। देखिए एक साइड से पक गया है तो मतलब देख के इसको समझ में आ रहा होगा कि अच्छे से पक गया है, क्योंकि इसका ऊपर से फ्लेवर एकदम अलग लगने लगा है कलर। और चम्मच इस तरीके से बीच में लगा करके देखिए ना तो खूब अच्छे से ये पता चल जाएगा कि पका है कि नहीं। अगर पका नहीं रहेगा तो चम्मच में बीच में इसमें थोड़ा गीला गीला लगेगा। और देखिए पक गया खूब अच्छे तरीके से, इसको हम पलट देंगे। तो आप चाहें तो इस तरीके से चम्मच से पलटें या तो फिर मतलब कि दूसरा तरीका मैं आपको बताती हूँ कि आप इस तरीके से प्लेट ले लीजिए और प्लेट में इस तरीके से पलट के और फिर इसके बाद फिर से पैन में ऐड कर दीजिए इसको। मतलब दोनों तरीका है, अब आपको जो भी तरीका सही लगे। अगर इस तरीके मतलब चम्मच से पलटने पर टूटने का डर है या तो फिर नहीं आपसे बन पा रहा है पलटते हुए, तो फिर आप इस तरीके से प्लेट में रख के पलट सकते हैं और ढक्कन लगा करके फिर रख देंगे पकने के लिए, जिससे कि दूसरे साइड से भी नाश्ता हमारा अच्छे से पक जाए। और देखिए कितना परफेक्ट तरीके से पक करके रेडी हो गया फ्रेंड्स, कितना अच्छा लग रहा है देखने में, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। खासकर इसको बच्चों के टिफ़िन में बनाइए, <clears throat> बहुत ही जल्दी बन करके रेडी हो जाता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी नाश्ता। आप चाहें तो मतलब थोड़ा देर ठंडा होने के बाद इसको कट लगाएं या तो फिर तुरंत, मैं तो इसको तुरंत गरम गरम ही कट लगा रही हूँ, इसलिए थोड़ा ही टूट मतलब अगल बगल से चाकू लगाते वक्त थोड़ा टूटने लगता है। थोड़ा ठंडा होने देंगे ना तो परफेक्ट तरीके से ये बन करके रेडी होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आप चाहें तो इस तरीके से चार पार्ट में ही इसको रख दें या तो फिर इसमें और कट लगा दें। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में ना, और बहुत ही झटपट बन करके रेडी हो गया। तो देखिए हमने इसको कई पार्ट में कट कर दिया है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही झटपट बन करके रेडी हो जाने वाला यह नाश्ता है। आप इस तरीके से बना करके बच्चों को खिलाइए, हेल्दी और टेस्टी बन करके रेडी होता है। चलिए फ्रेंड्स, आगे एक और नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे, थैंक्स फॉर वॉचिंग।